असलाम अलेकुम आप देख रहे हैं स्टेचिंग में दामना आज मैं आपके साथ गले की कटिंग और स्टेचिंग शेयर करूंगी बहुत यूनिक डिसाइन है यह मैंने एक इंच और पटी ली है बुकरम की और यह मेरे पास एक बॉर्डर था जिसके उपर मैंने इसको चपका लिया है और दोनों तरफ से कपड़ा इस तरह से फोल करके जो है वो उपर हम आईरन कर लेंगे ठीक है इस तरह से इसकी जो लंबाई है दस इंच की लंबाई है इसकी और एक इंच और यह पटी है उसके बाद मैंने ना कुछ लूप्स त्यार करके रखी हुई है पहले से इस तरह से मैं गम लगाँगी और वो जो लूप्स हैं वो मैं इस तरह से दो अटैच करूंगी एक साथ में यह जैसे आप देख सकते हैं इस तरह से दो लूप्स लगाऊंगी और फिर आदे इंच के फास्टे के ओपर दो फिर से इस तरह से मैं इस सारे देखें टॉच्च कर ली हैं अगर आपके पास गम नहीं है तो आप सलाईसे भी इसको टॉच्च कर सकती हैं और पर इस के नम है लेस्ट ली है एक और इस तरह से मैं इसके दरम्यान से इस फूल को निकालूंगी ये मैं एक एक इंच के फासे के उपर अप्लाई करूंगी इस तरह से नीचे तक कट कर लें ये वाली लैस इस तरह से मैंने निकाल लिए और ये देखें ये मैंने बिल्कुल कमीज के सेंटर के पर ये पटी रख ली है और ये जो फूल है मैं इस तरह से नीचे रखने के बाद इसे सलाई गुजारूंगी एक एक इंच के फासे के उपर मैंने ये सारे फूल जो है वो अटैच करने है बहुत यूनीक डिसाइन है मेरे पास ये सना सफी नास का ड्रेस है जिसके उपर मैं ये अप्लाई कर रही हूँ डिसाइन और ये जो पटी है ये बादर की साइट पर बादर था जो मैंने निकाल की इस तरह से डिसाइन बनाया है यूनीक डिसाइन बन जाता है और इस तरह के आपको मजीद डिसाइन देखने है तो आप मेरे चैनल को जरूर विज़र करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें यहां से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे हम फिर और इस तरह से फिर इनके उपर से हम जो है वो सिलाई गुजारेंगे पट्टी के उपर उपर बहुत फिनिशिंग के साथ और बिल्कुल नियू लुक में ये जो है वो गला हमारा त्यार हुआ है उसके बाद गोल गले की कटिंग करके मैंने दर्मियान में अटैच करके फिर आपने जो है वो उसके उपर सिलाई लगाई है मैंने एक बारीच सी अभी मैं आपका दिखाती हूँ और बिल्कुल गोल गला काटके आपने जो है वो लगाना है इस तरह से और डिजाइन भी झालता है